नमस्कार दोस्तूं पारत और वेश्ट इंडिस के बीच आखिरी वंडे मुकाबला खिला जा रहा है क्विन पार्क ओवल पोर्ट ओप स्पेंट रिनिदाद में इस मुकाबले की लाइव अपडेट क्या है हम आपको इस वियोडों बताएंगे साथ ही हम आपको बताने वाले हैं कि क्या रहने वाली है टीम इंडिया की प्लेंग 11 इस मुकाबले के लिए यहने कि दोस्तों इस मुकाबले से जुड़ी वी तमाम जानकारी जानने के लिए बने रहे हैं इस वियोडों के पूरे आखिर तक और साथ ही आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया आज के जीत कर आज इतियास रचना चाहेगी क्योंकि अब तक भारतिय टीम ने वेस्ट इंडिस में कभी बी कलिन स्विप नहीं किया है तो आज का मुकाबला जीतने के साथ ही कप्तान सिकर धवन ऐसे पहले कप्तान बन सकते हैं जो कि वेस्ट इंडिस को उसी की धरती पर हराने व मुकाबला है वेस्ट इंडिस की टीम की हम बात करें तो बल्ले बाजो ने अच्छा पर्पोमेंस किया है तो गेंडबाजो ने भी कमाल का पर्पोमेंस करके दिगाया हैं लेकिन यहां पर देखा जाए तो किसमत उनकी टीम के साथ नहीं थी जिसके चलते दोनों मुकाबले उन्हें हाडने पड़े क्योंकि दोनों मुकाबले कापी नस्दी की थे और एक समें ऐसा लग रहा था कि दोनों मुकाबलों में वेस्ट इंडिस की टीम का बलड़ा भारी है लेकिन फिलाल टीम इंडिया ने दो जिरो की बड़त तो बना ली है लेकिन आज के मुकाबले में टीम इंडिया भी अपनी प्लेंग 11 में बदलाव करने जा रही है तो चले दोस्तों हम जान लेते हैं दोनों टीमों की प्लेंग 11 के बारे में हम बात करें याँ पर वेश्ट इंडिस की प्लेंग 11 की तो इनकी तरब से पर अकिल हुसेन उतरेंगे तो नमबर 8 पर रोमा रियो सेपड उतरने वाले हैं जबकि नमबर 9 पर अलजारी जोसेप तो नमबर 10 पर जैडन सिल्स और नमबर 11 पर हेडन वाल्स उतरने वाले हैं वहीं पर टीम इंडिया की प्लेंग 11 की हम बात करें तो टीम इंडिया की त तरने वाले हैं नमबर साथ पर अक्सर पटेल उतरेंगे तो नमबर आठ पर सर्दुल ठाकूर नमबर नो पर मोहमस सिराज तो नमबर दस पर यजवेंदर चैल वर नमबर 11 पर आज अर्श दिप सिंग को डेब्यू करने का मोकाप मिलने वाला है वहीं पर दोस्तों अब इस म बात करें तो यह मुकाबला आप से कुछी देर बाद शुरू होने जा रहा है जो कि खेला जाएगा पोट आप सपें तरी निदाद में जिसे आप लाइव देख सकेंगे फैन कोड एप और साथी साथ डिडी स्पोर्ट्स पर यह मुकाबला बारते समयन सार साम के साथ बज बरूर करें तन्यवाद